हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफडिट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ असलाम अलेकुम तिंग टैंक में आपको खुशाम देद कहते हुए मैं हूँ सेयद आइश अनास प्रडाम में में साथ मौजूद हारूर रशीर साब सल्मान गनी साब अफेसर डॉक्टर हसन इसकरी साब और जनाब अया आजमी साब नाज़रें पाकिसानी सियासत की सूपर लीग की हम बात करने जा रहे हैं जो अपने फाइनल राउंड में हैं और इसमें मुस्लिम लीग नून पे चोताब खारी है आज खबर ये है कि वजिर आजम भी सूपर लीग का फाइनल देखेंगे लेकिन उनों ने इसे पहले एक स सक्त बयान होता तो फिर तो कोई इतराथ क्या था सक्त बयान नरम दे सक्ते हैं पर आप जब इस मंस्ब पे फाइज हो तो आपको कोशश करनी चाहिए कि बेतुका बयान अपनाते हैं जिसका कोई सिर्प पहर आप बजईर-अखिरन हैं जाके वहाँ पे कह रहे हैं कि गरitt हो रहे हैं मुलकी ऐसे सेनेट चेर्मन मुंतखिब हो के और एक मुतफिका चेर्मन लाना चाहिए एक एलेक्शन प्रोसेस से वो हुआ है आपको उस पे इतराज हो सकता है आप बिलकुल हक पजानब है पर एक आएने कानूनी तरीका है कि आप किसी इंतखाब के बारे में आपके तहफुजात हों तो आप इलेक्शन पेटेशन कोई और चीज़ सुप्रीम कोट में हाई कोट में जो जो भी कानूनी आपके पास आवनियूस है आप वो इस्तमाल कीज़े बहां के कह रहे हैं जी ये गए थे जब जहां से बहां वो शुरू हुआ जब ये कोटा गए थे वो तहरीक अदमे इतमाद रोकने के लिए ये सनावला जहरी के लिए सपोर्ट के लिए तो बतार वजिर आजम बलोचियों ने अपनी रवायत के बर खिलाफ इन से मिलने से इनकार कर दिया था ये एक दो दर्वाजों पे गए थे और बलोच ऐसे करते नहीं हैं बखतून ऐसे नहीं करते हैं हमारे हां भी नहीं होता ये बे असूल नहीं दुश्मन भी आजाए तो आप कहते हैं पर उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया था आप पूछा जाए इन से तब ये कहते थे साज़िश हुई हैं भाई वो नवाब साब से पूछा जाए वो जो चीफ अफ जलामा थे और चीफ मिनिस्टर बलोचिस्तान थे अस्ट्रम रहिसानी की तरह आदादारल खिलाफा उनका क्वेटा नहीं था वो दुबई था अगर आपने मुलकात करनी होती तो बासानी आप दुबई में मिल सकते थे बनिस्पत क्वेटा के या कहीं इसलामबाद उसकी वज़ा से वो नाला हुए नहीं तो बलोचियों को जो MPS थे उनसे नाला होने की जूरत क्या थी उसका आपको इद्राक नहीं है बिलकुल बलोचिस्तान में हो क्या रहा है वो अंग्रेजी का महावरा है यूर टेकिंग दे गाव्मन दे एंड दे मेंबर्स दे फो गरंटेड वो करके सारा कुछ हुआ आपके हाथ से निकल गया और सारा कुछ प्रोसेस हो गया है और आप वहाँ पे वो ननकाना साथ में फर्मा रहे हैं कि एक मुटफिक का चेर्मैन आजाए और ये आजाए फाना आजाए वहाँ आप अमरीका में आप जिस किसम का सफीर भेजना हम बार बार उसका जिकर कर चुके हैं अली जहांगीर सिदीकी ऑर पता है कुँन हुनहार साथ भी है रहषाल पे प्रीकर लिए प्रप आप अलगा है अचा सल्मान साब कुछ लोग कह रहे हैं वजिराजम तो धीमे मिज़ाज के हैं ये उनके लहजे में कोई और बोल रहा है सही है अचा स्थाइशा आपको याद होगा कि कल मैंने बात करी थी कि ये एक बेवक्त की रागनी है लेकिन जो आपने सवाल उठाया है इसमें कि उन्होंने कहा क्या है और क्यूं कहा है जहां तक ये बात है कि उन्होंने चेर्मेन सेनट के रवईये उनके इंतखाब को टार्गिट کی ہے تو اس حوالے سے تو پاکستان میں کوئی دوارہ نہیں اور کوئی ایک سیسدان یا پاکستان مسلم نے ایک نون نہیں کہہ رہی کہ پاکستان میں ہونے والا جو سینٹ کا انتخاب ہے اور اس کے بعد چیئر مین کا الیکشن ہوا ہے اس میں خرید و فروخت ہوئی ہے اور اسی وجہ سے پاکستان کی عدالت عزمہ نے اس کا نوٹس لیا ہے یہ کیس ابھی تک وہاں پر بوجود ہے لیکن چیف ایکزیکٹیف کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی اب مسئلہ یہ کہ انہوں نے کیوں کہی ہے دیکھیں کل وہ जाती उम्रा में आये उनकी पार्टी के कोई सिनियर लोग आपस में मिले हैं और मेरी इतला ये है कि उन्होंने सेनट के इंतखाब और खास तोर पे चेर्मेन के इंतखाब को टार्गेट करने का इसलिए फैसला किया है कि इस पे तो कोई दोवारा नहीं कि वो एक ग्रूप वहां से आया था और वहां पर सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान मुस्लम लिए गे नून थी उसके बाद पीपर्ज पार्टी थी वो ग्रूप आके डॉमिनेट कर गया और मुस्लम लिए एक नून इसे टार्गेट क्यों करना चारी है वो आने वाले इंतखाबात के हवाले से भी देख रही है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर एवाने बाला पाकिस्तान का मुतबर एवान पाकिस्तान के वफा की अलामत वहां पर चीज जो है वो मैनेज हो गई है तो शायद आने वाला इंतखाब भी मैनेज होने जा रहा है जिस तरह की इतलाइत है लिएज़ वो इस पे प्रेशर बढ़ाएंगे अलबता ये बात दुरस्त है कि शाहिद खाकान अबासी साहब से इस तरह की बात की तुक्व नहीं थी लेकिन वो पार्टी के डिसिप्लिन के पाबंद है और इस हवाले से कोई दौ़ारा नहीं कि पाकिस्तान में सैनेट का इंतखाबाद माज़ी की तारीख में ऐसा नहीं हुआ जिसमें इतने बड़े पैमाने पे खरी दो फरुख कोई सादिक संजरानी मुतनाज़े शक्सिया समझे जिसना सल्मान साब कह रहे है आपने भी कल कहा ना अच्छा पे रिशू किया उस तरह मुझे अफसोस है किसी की निगाश शायद नहीं जाए अगर मैं घलत नहीं समझ रहा बाई यहां उन्होंने मिनन समाज़त की फौजियों की मोहतरम हैं ने की मोहतरम ने की वजीर आजम ने की कि किसी तरह जान चुड़ा है मुकदमें लेट कर दें किसी तरह उनके अक्तदार में आने के अमकान रहे पहले बलैक मिल कर रहे हैं कुछ की सब बैमान हैं चोर हैं ठाक हैं फौजी भी जज़ भी अपोजीशन भी सारे फिर गया अमरीका ते श्रीव ले गया है उधर भी वो मार्क गरांट का लिए उसका नाम है पिछले दफ़ा जिसने लायल गरांट पिछले दफ़ा उसने कोशिशन की ती कुछ दाल दलिया हो गया था दोजार आट में जब इमरान खाँ और अच्छक जई और जमाद इसलामे ने बाइकाड का फाल लगया तो पहले तो बाग गया अमरीकियों को कहा तावन चाहिए पाकिस्तान का अफगानिस्तान में ठीक है ना यही है ना उनका बड़ा दर्देसार उसी पर वो चिखते शोर मचाथे भी हैं तो वो कौन कर सकता है इन्होंने कावे बचाएं हमारे मियांसाब को बचाएं किसी तरह इतलादीया हैं उन्हें कहा क्या कर सकते हैं आप क्या कर सकते हैं और यह क्या करेंगे जवार्द में ठीक है ना जी वो एक मायूसी की एक चीख है एक डूपते हुए आज़ देखिए वो मुल्क के वजीर आजम है उन्हें वजीर आजम की तरह सोचने चाहिए उन्हें पार्टी के चोटे से करंद की तरह नहीं सोचने चाहिए यह है मायूसी की वज़ा आगे चुन-चुन के माइशरे के इब किनल वक्त कमजोर लोग जी हुजूरी जमा किये थे इलेक्शन जीतने के लिए अब वो साब नजर आ रहा है वो भाग जाएंगे जी हुजूरी तो चड़ते हैं सूरज की पूचा करते हैं हमेशा से करते हैं यहां यूनिनिस्ट पार्टी बन जाती है कौन से पार्टी बन ग काफलिकि ने भी परवान चड़ा है इसको बुटव साहब भी इसी को परवान चड़ा है इबनुलवक्त सारे जमा करो जागीरदार जमा करो पार्टी तो कोई है नहीं अचछा पार्टी वह होती है नमबर एक जो नजरिया रखती ओए नमबर जो मन्शूर रखती हो बिलक कि हर चीज डूपती नदर आ रही है जो खांदान से जिन लों के तालुकात है अज मैं कुछ से पूछा वो कहते हैं फरस्टेशन बढ़ी है रोनी शकले हैं वो अब को समझ आ नहीं रहा क्या है यह है जी असल में किसा अच्छा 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 2015 में भी लगा था सबूर को इससी बढ़ाने कर नहीं था देखिए 2015 के एलेक्षन में नाम भी लूगा एक जो इसका ट्राइबल एरिया से एक जो में बढ़ था जिसका तालुक पीपल पार्टी से था 2015 की बाद उसने बाकाइदा वो रकम बताई थी जो के आफर की गई थी 2015, 2012, 2009 आप देखें तो ना इस हिस्टरी को ये जो बात जो कही है देखें अब तक जो एक निया टार्गेट ढूंडा है उन्होंने अब तक जो टार्गेट था PMLN का वो या हायर जुडिशरी थी या आर्मी थी अब उन्होंने सेनेट को ढूंडा है और इस तरहां अगर प्राइम मिनिस्टर के हैसियस से आप दूसरी साइट को यानि जो आपकी मुखालिफ साइट है उसको डी लिजिटिमाइज कर दें उनक तो यह है कि जम्हुरियत से हम अपनी मर्जी के नताइज निकालना चाहते हैं और अगर अपनी मर्जी के नताइज ना निकले तो हम उसमें जरूर कीड़े डाल देंगे अच्छा अगर करप्शन है बोर्ड खरीदे गए तो इसका कोई न कोई तो सरकंस्टेंशल एविडि किस तरह से कोई अगर किसी को खरीद रहा है या आए ट्रेडिंग हो रही आपस में इसका स्बूत कैसे हैं इंटेलिजिंस एजिंशियां एविडिन्स जमा करें एविडिन्स में आपसे सरकंस्टेंशल एविडिन्स की बात कर रहा हूँ कॉन्क्रीट एविडिन्स की बात कर रहा है कोई सरकम्स्टेंसिज ही दिखा दें हमें अचा ता कि मदद लेंगे तो अप से यही तो कह रहा हूं कि हर सेनेट के ऐलेक्शन पर यह बात कही गई है तो अपोजिशन आपको डिलिजिटिमाइज करती है तो पहली तो ट्रेजडी यह है कि आप अपनी मर्जी के नताइज चाहते हैं जमूरियत से और जमूरियत हमेशा आपकी मर्जी के नताइज ने देती प्राइम मिनिस्टर सहाब ने एफट की है वोट जीतने के लिगन कामि अब नहीं दूसरा इसमे खराबी यह पैदा होती है कि जब आप अपने मुखालिफ को बिलकुल डिसकार्ड कर दें आपने मुखालिफ के लिए गेम बंद करना चाहें तो फिर जमूरियत को नुक्सान पहुचता है क्योंकि आप यह कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप तो मुख में इजाफा होगा हमें पुलिटिकल कॉनफलिक्ट को कम करना है हमें आपस में हामनी क्रियेट करनी है क्योंकि हार्मनी से लिए वजीराजम कह रहे है अगर वो चाहते तो बना लेते है अपना चेएमेंट सेनेट अयास साब नहीं बिल्कुल बिल्कुल असूनों से नहीं हटे उन्होंने रसूलों का का है अधरा रोक जानी एक मिनट के खामोशी है तरह मने अख्दार करें उसलों का बोल बागाएं अधराल वो तो बिल्कुल आप ठीक कह रही है जो सबसे बड़ी जमात थी सेनेट में उसको दो दिन के लिए दो दिन तक तो इन्होंने अ अक्सरियती जमात है और वो अपना वो कर लेगी और वो कर लेगी आप पूछ रही हैं कि मुस्तनद गवाहि क्या है मुस्तनाद गवाई ये है कि वहां से कुछ हूँ आए और हम सनद जारी कर दे वो कहते हैं कि हुआ था ऐसे वो कहते हैं कि ऐसे हुआ भाई वो तो कहेंगे वो तो शोर साज़श हुई है फलाना हुआ है ये पैनमा का पेपर्स है ये पैनमा पेपर्स का रिवलेशन है, ये साज़श थी, ये तियार की गई थी कहीं पे, सामने आई है, हमसे ये सवाल जवाब पूछ रहे हैं, जे आई टी बन रही है, वो हमसे सवाल ये सारा साज़श है, आप मुस्तनद गवाई कहते हैं, उन्नी सो नवे के इंतखाबात म में वो सबूत मौजूद है, दसखत शुदा, असकर खान केस के, सुप्रीम कोट के पास और एफ आई ए के पास, वो बियान मौजूद है, वो काईद जमूरियत का, काईद बमलकत का बियान लिखा हुआ, दसखत शुदा मौजूद है, मुझे याद नहीं पढ़ता के ऐसे कोई पैसे दिये गए हूँ, पर अगर थे, तो बमैसूद मैं देने के लिए तयार हूँ, यह जो है, यह जो इतने, मतलब इतने, जो है, स्मार्ट चीफ मिनिस्टर साब, इनको टीटी गई थी, वो दसखत शुदा टीटी जो आप वसूल करते हैं, पोस्ट आफ़े से, बा को याद है, हुदैबिया केस में, वो काजी फैमिली वो कहां गई, जिनके अकाउंट से आपे खोले गए थे, जिनके वहां पे तसखत करके, करकरके, वहां पे यह सारा कुछ हुआ, यह है, बात है कि जो भी है, ही इस नाओ दे चेर्मन सेनेट इलेक्शन प्रोसेस के प्तखिब हुएं हैं, इन्होंने राजा जफरलहक को, यार वैसे क्या वैसे नून ली की आप आप पॉलिसी, जब डूब रहो तो या सईदु जमान सिदीके को ढून लाते हैं, या बिचारे राजा जफरलहक को, इस इस उमर में उनको ये भी कामरानी और जो फते हैं, उन जनको ये नहीं समझ के मैं अमरिका में जफीर को क्या बनाऊं? तक कि तक कि तकरीबन सौ दफा कह चुका था कि जिन्हों ने बलोचस्तान के अंदर तद्दीली किया, क्या वो चेर्में सेनट पाकिस्तान मुस्लम लीग नून या उनके इतादी को बनने देंगे? प्रोफेसर साब आप मेरे साथ लाइफ ट्रांस्मिशन में मुझूद थे, मैं आखरी वक्त तक ये कहता रहा हूँ, और अब मैं दोबारा ये बात दोरा रहा हूँ, देखें, मैंने कल भी कहा था कि चीफ एक्जेक्टिव साब अगर ये बात कह रहे हैं कि चेर्में सेनट का इंतखाब किस तरह हुआ, इस पे कोई दोराली, इमरान खान साथ के 16 अराकीन असमली कौन हुचक के ले गया, वहां तो अस्तबल का अस्तबल बिग गया, बात ये कि ये अलेक्शन में खरीदो फरोखत होती रही है माजी में भी, लेकिन चेर्में सेनट के इलेक्शन में इस तरह कभी नहीं हुआ, और बात ये कि ये जो, इस लिए का कि कल जो मुलाकात उन्हें ने की है, मैं सिर्फ एक मिनट लूँगा, कि उन्हों ने इस लिए किया ये बात, कि मैं समय तो मेरा भी इखतलाफ है, लेकिन जिस तरह का इंतखाब सेनट का हुआ है, इसी तरह इं पहले में जा रहा है, जहाँजा उन्होंने पहले ही फार्सी कर के इसे इस इस एशु कन आया है, इस नहीं पार्टि वज़ीपन। अगर तो बाइजान करें नवाज शरीफ साथ खरीदो फरोगत, अगर तो वो चम्चम को बर्वान बात नवाज पर शामल करें अपनी पार्टी में, दोहजार थारा तैरा के एलेक्शन में, अगर वो च्छांगा मागा में ले जाएं, अगर वो रियास्त के वसायद यो वो चम्चम कानूनी सूरत इहाल है, वो तो यह एलेक्शन कमिशन तैय करें या अधालत तैय करेंगी, वहाँ चले जाएं, वहाँ चले जाएं, अब कानूनी पॉजिशन जो मेरी समझ में आती है घलत है, यह अखलाकन तो घलत है, वह सीक्रेट बैलिट है, उसमें उन्हों दुबाइ में रहता था या करेष्य ने रहता था वह वहां बैठता नहीं थो वजीरों ने तеня आना था ता ना यहजे स्प्कार को भी मुलूद रुखे रूखे है और सूबा किसको दे दिया था जो मानता ही नहीं मुलको मैं मुध अच्च को दे दिया था सुब़ा मैं खुद महां कोटा जाता रहा हूँ मजाला कभी पाकिस्तान एक परवे कभी पाकिस्तान के हाख में एक लफज इंसे नहीं सुना अच्छा लेकिन इमरान खान जो मोतालबा करते है कर आरारस ब मुतालत रिखार ओंवारा है, बोड़ हम बयाद है, अचिखी बात कालिए है। सूली तोर पे तो हो सकता है लेकिन उसके लिए आपको दो चीजों में एक फरक करना पड़ता है इसके लिए कॉंसिचुएंसिज आप बनाएंगे उसके इलावा सबसे एहम जो जगड़ा पैदा होता है वो इक्तियारात का होता है जब डारेक्ट इलेक्शन कराएंगे आप अपर हाउस का तो आपर हाउस के इफिआरात को बढ़ाने का मुतालबा शदीत तर होगा इस वक्त अपर हाउस के पास यान hé सेनेट के पास बजट पे कोई कima ड़सर नहीए वो तजावیस पेश कर सकते हैं लेकिन कन्टृल कोई नहीं है तो वो फिर equal share माँएगे आप उनको equal share तो देना नहीं चाहेंगे direct election करके देखिए अगर आपको ये शिकायते रहती है कि जर्नल जो election होते है उसमें धांदली होती है तो अगर वहाँ धांदली होती है सेनेट के जनरल एलेक्शन में क्या आप धानदी नहीं कर सकते बात ये है कि जब तक पुलिटिकल पार्टी इस खुद ये डिसाइड नहीं करती संजीद ये नहीं दिखाए अच्छा आप में टाइम था कि बैट के सर जोड़ से हकोमत दब गई है और वजीर आजम को ये समझ और सुच बूज नहीं है उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाही अइसे आडमे को अमרीका में सफीर नामज़द करने के लिए भीजना चाहिए उनको तो उस पे तब तब तवज्जव देनी चाहिए। वहां से करके वहां नानकाना साब में वो एलाने जिहाद कर रहे हैं ठीकि वो मुलक का ये होगा है। वो सब नानकाना साब में ऐसी बाते हो जाती हैं आप अप अगुस्टा लगए। इसकी में तश्रीया क्या है? अच्छा पुबेस साब इजाज़त दीजे मैं ब्रेक ले लूँ आवाम की राया भी शामिल करने हैं उससे पहले कि अवाम क्या सोच रहे हैं वजीराजम ने जिस तोर सैनिट चेर्मेन पर तनकीत की किया ये रविया मुनासिब है 70 पीसिद का ये कहना है कि जी नहीं इस तरह से वजीराजम के मनसब पर फाइस चक्स को नहीं करना चाहिए 30 पीसिद ये कहते हैं कि ठीक है कहीं खुदा लगती कही है उनने किसी हद तक ब्रेक के बाद जो वापस आएंगे तो बात करेंगे जिस तरह से आयास साब का ये कहना है कि ठीक तरह से हकुमत चलाई नहीं जारी तो चीफ जिस तस ने भी यही का है हकुमत नहीं चला सकते तो घर जाएं ब्रेक के बाद पंजाब में नीजी कमपनीज का सकैंडल दुनिया न्यूजी अक्तुबर 2017 में मन्जरे आम पर लाया था अब इस बारे में जब समात हो रही है तो चीफ जिस तसकी रिमार्क सामने आया है कि मुल्क इस्ट इंडिया कमपनी की तरह ठेके पर ना दें आप से जाना चाहेंगे कि आप कैसे समझते हैं इस बात में ठेके पर देने वाली बात में किस हद तक हकीकत है और ये कितनी गहरी बात कही है चीफ जिससे साब ने या साब क्यों प्राइविट कमपनी को देना पड़ता है इस तरह से मुल्क क्यों उनके हवाले करना पड़ता है जब सरकारी अदारे मौजूद हो तो ऐसे तरजे हकूमत हिस्टरी आफ पंजाब में तारीख पंजाब में कभी नहीं हुआ जो इन्हों ने मतारफ कराया इतनी बड़ी आपकी नौकरशाई और एक इंतजामी धानचा है हर मैकमे का एक सेपरेट डिवेजिन या वजारत है वहाँ पे ये सारे CSP और DMG ये सारे जो लोग हैं आप जो हर चीज ने ठेके पे दे रहे हैं और भला हो चीफ जस्साब का जिन्हों ने ये मसला उठा के इसका जो भंडा है वो वहाँ बीच चुराएं में जाके फेंका है और वो सिर सामने आए इनको तो यहाँ पे जो लह जहारों के जोर पे के जी हमने ये कर दिया गुड गविनन्स कर दी फलाना कर दी तारीख आलम में शाय इतना बड़ा कोई अडमिनिस्ट्रेटर शेर शेर शासूरी की क्या बात करते हैं लेकन जो यहाँ पे और ये जो पंजाब स्पीड है एक बुलिट ट्रेन पता नहीं होती है और यहाँ के जो बुलिट ट्रेन ना उसका नाम है पंजाब स्पीड जिसके आगे से वो जा रही है और पता अजीब अजीब यह जो चीफ जस्स साब ने चीफ सेकरेटरी से पूछा कि कितनी कंपनीज हैं जो हकूमत पंजाब ने सरकारी काम जिसके लिए सरकारी मे में मौजूद हैं उनको तनखाएं मिल रही हैं अवाम के पैसों से वो काम डुपले के डबल करने के लिए आपने कितनी कंपनीज बनाई हैं चीफ सेकरेटरी साब ने कहा कि पचास एक कंपनी के ओदेदार को सामने पूछा कि आपकी तनखा क्या है उसने का जी साथ लाक च आहत चीमा साब बाकी अपने तमाम कारनामे करके एक वो थर्मल पार जो है यूनिट उसके सरब्रा सोला सत्रा लाक उनकी तनखा बाकियों की वो हमारी अख़बार में आज दुनिया में आज वो सारी तफसील है कि फलाने को इतना और मनजूर नजर फलाना शेर दिल जो पत उन्होंने ये किया ये तो एक अजीब ऐसा जो है कभी भी आप रंजीत सिंग से लेके आज तक की पंजाब की तारीखा पड़ लें लेकिन इनके कारनाम में चीए अधमिनिस्ट्रेटर इतने इतने बड़े इश्तियार हाँ हरुसा बड़ा सवाल जहन में उड़ता है कि सिर्फ पंजाब में एनिजी कंपनीज ये दूसरे सुबों में भी हैं उनका भी रेकॉर्ड तरफ करना चाहिए नहीं नहीं कि दुनिया में कभी आई तक हैसा नहीं हुआ कभी दुनिया के किसी मुलक में देखिए मुख्तलिफ सिस्टम्स रहें जागेरदारों के जरीए मुलक चलाएगए ठीक है गवर्नरों के जरीए चलाएगए सिबल सिब्रिस की मुख्तलिफ शक्राने नहीं सिबल सिबल सिब्रिस तो बहुत एक पुरानी चीज है उसका धांचा जो है वो बदलता रहा है वक्त के साथ वैसे ये तुर्कों ने इसके संसरा शुरू किया था सबसे पहले बावर्दी फोज का और ये समझे जाता है कि मगर्ब में ने किया और अपने किया और अपने किया अपनी विम्स के मताबक काम करने वाले आदमी चाहिए उसके लिए सरकारी खजाने से पैसे खर्च करने है 17-18 बजारतें अपने हरम में डाल रखी हैं मतलब ये बजारतें कोई वजीर है ही नहीं किसी को सौंपी नहीं है चूंके अपनी विम्स पे काम करना अपनी मर्जी के मताबक मसलें ये कोई अगर कैबनेट फैसले कर रही हो या असेंबली फैसले कर रही हो तो ये तमाशिया कभी भी नहीं हो सकता और इंच ट्रेन का कोई 54 उसका बजट है हेल्थ का 59 है एजुकेशन का जो खर्च कभी नहीं होता उसको कोई बन थार्ड हमेशा बचा लिया जाता है और इसका है एक सो साथ पैंसेट हर रुपे सरकारी है और पता नहीं इनफेक्ट कितना होगा देखे 14 बिलियन इसके जाएंगे सबसिडी में चार बिलियन जाएंगे मेंटिनेंस पे 30 बिलियन वापस कर रहे होंगे यानि 10 करोड इनसानों की सेथ और तालीम पे जितना पैसा खर्च होता है लग लग उतना पैसा ये अड़ाई लाक मसाफर जो हैं एक मसाफर के उपर खर्च कितना है बेसिक सबसिडी उसके इलावा है छे लाक पचास हजार रुपे 20 रुपे का टिकट होगा दुनिया में कहीं इतना सचते टिकट नहीं है कितने इसमें से वोट मना लेंगे वोट तो वही हैं जो उनके हैं फर्च किजिए 10,000 वोट बढ़ जाते हैं 10,000 वोटों के लिए हम क्या प्राइस पे करेंगे 116 महीने 14, 4, 38, 48 अरव रपय हर साल हम दिया करेंगे ताके शहबाज शरीफ साब को वोट ये अपने नकता है नजर से सूचते हैं मुल्क के नकता हैं सिवल सारस में अगर खराविया हैं उसको ठीक करें उसको इंप्रूव करें तरफाएं पढ़ाने की जरूरेभा इधा या मराद पढ़ाने की जरूरेभा तर रहा है या मेरिट का कोई ऐसा नजाम लाने की जरूरेभा तर गोरता है। हम बात करेंगे मजीद वापस आके वेलकम बैक टू जो शो प्रफेसर साब आप से जानना चाहेंगे ये कहा जाता है कि जो मल्टी नैशनल कामपरीज होते ही ये सिर्फ कारोबार नहीं करती किस तरह अमरिकी मल्टी नैशनल कॉर्परेशन ने वाँगी गौर्मेंट्स ओवर्ट्रो की हैं लेकिन यहां जो हम बात कर रहे हैं यहां इसको थोड़ा सा डिफरेंट एंगल से देखना पड़ेगा यह इसलिए कमपनीज बनाई हैं पंजाब के अंदर कि जो गौर्मेंट के स्टेंडराइजड रेगुलेटरी सिस्टम्स हैं उन से उस काम को आजाद कर दिया जाए कमपनी बनाके बियरोक्रेसी मौजूद है दूसरा इसका मकसद यह होता है कि जो आपके फेवरेट बियरोक्रेट है उनको रिवार्ड करो क्योंकि एक्स्टरा तुन्खा मिलती है और यह आपने लॉयल्टी बाई करनी होती है लॉयल्टी बाई करने का तरीका यह कि आप अट्रेक्शन देते हैं कि भाई तुमारी 75, 70,000 रुपए तुन्खा है अगर हम तुम्हें कंपनी में डालेंगे तो तुम्हें पांच लाग एक्स्टरा मिलेंगे और यह चीज़ें जो बियरोक्रेसी के रूल्स वाइलेट करके की गई हैं देखिए बियरोक्रेसी के बड़े क्लियर रूल्स है क्योंकि इसका मतलब है आपको उपर से पर्मिशन लनी पड़ती हैं यह सारे प्रोसीजर वाइलेट किये गए हैं इनोंने पंजाब होता हूँ दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी कंपनीज और खास तो पर पाकिस्तान के अंदर आप बैंकों के सरपरा देख लें पी ए के सरपरा लेकिन यह जो म लेकिन गया किने परोजेक्स की बात देख लिया जो है यह पाकिस्तान की सबसर नजर आ होया है काबले पजिराई समयना चाए एक फिक्रा अब दो बाती ने किया आपने अब बात यह एक तो है कि मसले को हटाना जो है ना मैं मतलब सलूट लेता हूँ कहां से बात वो हो रही है कहां से अधना डाना आपने आपसे सीख़े करके वो कंपनिस जो है यहां पे अफसोस सिरफ इस बत का है कि ये चीज पहले एक्सपोज होनी चाहिए थी सियासी पार्टी सो वो करनी चाहिए थी एसमेड्य को करना चाहिए थी मीडिया को क Forsch चाहिए थी सिब देखें चीफ जस्टिस आ के आज ये कर रहे हैं और ये सारी चीज़ जी सारा स्कैंडल इतना बड़ा मेगा स्कैंडल सामने आ गया है फिर हम कहेंगे देखे जी जो है वो अपना वो तजाबस कर रहे हैं ये कर रहे हैं अरुन साब बात कहा नहीं कि दी मैं कह चुक हो देखे सारा सिस्टम जो है कलाबस स्टील का एक धांचा होता है जिस पर हमारत बनती है उस धांचे को बरबाद कर दिया है इस सारे सिस्टम का असरे नो तामीर करना होगा इसलिए मेरे ये खियाल है कि इनसे अब जान चूट र है गंता सारे गले पर हमते के लिए लेने के बान हुआ है